तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपके मोबाइल का कैमरा वर्क नहीं कर रहा है, बिल्कुल भी चल नहीं रहा है, जैसे आप उसे ओपन करते हो तो एकदम से ब्लैक स्क्रीन आ जाती है, बट आपके मोबाइल के कैमरा जो है ओपन नहीं होता। तो फिर चाहे आपके पास कोई भी मोबाइल हो, आज की वीडियो में मैं आपको पूरा सोल्यूशन बताने वाला हूँ। अगर आपके साथ भी ऐसा ही कुछ प्रॉब्लम आ रहा है कि आपके मोबाइल का कैमरा आप जैसे ही ओपन करते हो तो एकदम ब्लैक स्क्रीन आ जाती, आपका कैमरा जो है चलता ही नहीं है, वर्क ही नहीं करता है, तो आज की वीडियो में मैं आपको पूरा सोल्यूशन बताऊँगा दोस्तों। तो वीडियो में पूरा बने रहना, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को याद से सब्सक्राइब करना। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दो तीन सेटिंग बताने वाला हूँ, आपको पूरी सेटिंग देखनी है तभी आपको ये वीडियो समझ में आएगी। तो वीडियो को ज़्यादा बड़ा ना करते हुए चलो चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ।
Audio Jungle.
तो दोस्तों जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं जैसे अपने मोबाइल के कैमरे में एंटर होता हूँ तो इस तरह से ब्लैक स्क्रीन आ जा रही है, बट मेरा जो है कैमरा कवर नहीं कर पा रहा कुछ भी। यहाँ पे टोटली ब्लैक स्क्रीन आपको दिखाई दे रही है। तो आपको इसका सोल्यूशन क्या करना है, आप चाहे फ्रंट कैमरा यूज़ करो या फिर बैक कैमरा यूज़ करो, इसी तरह की जो है ब्लैक स्क्रीन आती है, आपका कैमरा वर्क नहीं करता है। तो यहाँ पे कुछ सेटिंग्स होती है हमारे मोबाइल के अंदर, हमें बस उन्हें ठीक करना है, आपका जो है मोबाइल का कैमरा एकदम से ठीक हो जाएगा, बिल्कुल कंपनी रिसेट, एकदम आपका जो कंपनी से बन के आता है ना मोबाइल नया, जैसा उसके अंदर कैमरे की सेटिंग होती है, आपको बस उस सेटिंग को जाके चेंज करना है। तो यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, सिंपली चले जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। दोस्तों यहाँ पे मैं अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाता हूँ। जैसे हम यहाँ पे एंटर होते हैं ना तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपके मोबाइल में आपको फाइल मैनेजर ढूंढ लेना है। आपके मोबाइल में फाइल मैनेजर होगा या फिर ऐप्स होगा। यहाँ पे देख सकते हो आप मेरे मोबाइल में ऐप्स है, सिंपली एंटर हो जाना है। तो इसके अंदर जितने भी मोबाइल में आपके एप्लीकेशन है ना सभी आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आपको जो है कैमरा ढूंढ लेना है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा कैमरा यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आपको इस तरह यहाँ पे कैमरा ढूंढ लेना, या फिर आप यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक करके भी कैमरा सर्च कर सकते हो। सिंपली कैमरे में हमें एंटर हो जाना है। जैसे हम यहाँ पे एंटर होते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको आ जाएगा। तो यहाँ पे जो सब में ऊपर की सेटिंग आपको दिखाई दे रही है कैमरा सेटिंग, सिंपली हमें उसमें एंटर हो जाना है। जैसे हम इसमें एंटर होते हैं ना दोस्तों, तो यहाँ पे हमें स्क्रॉल करते हुए नीचे चले आना है। यहाँ पे किसी चीज़ को हमें छेड़ना नहीं, सिंपली स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा reset setting, simply reset setting में एंटर होना है। यहाँ पे रीसेट सेटिंग को ओके कर देना है, रीसेट कर देना है। अपने मोबाइल की कैमरे की सेटिंग को हमें फिर से रीसेट कर देना है। अभी आपको जाके देखना है कि आपका कैमरा जो है वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। हो सकता है यही सेटिंग के बाद आपका जो है कैमरा वर्क करने लगे। अगर फिर भी नहीं कर रहा है तो आपको सिंपली यहाँ पे जो फोर्स स्टॉप का ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ओके कर देना है। इससे जो है आपका कैमरा एकदम से रिफ्रेश हो जाएगा। आपके मोबाइल के कैमरे में जो भी एरर आ रहा था ना वो एकदम से निकल जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा स्टोरेज का, सिंपल स्टोरेज में चले जाना है। यहाँ पे नीचे दो ऑप्शन आपको दिखाई देंगे, क्लियर कैचेस और क्लियर डेटा। तो सिंपली हमें क्लियर डेटा भी कर देना है, ओके कर देना है और क्लियर कैचेस भी कर लेना है। ये दो चीज़ें आपको कर लेनी है। क्लियर कैचेस और क्लियर डेटा करने के बाद जो है आपका प्रॉब्लम 101% सॉल्व हो जाएगा।
अगर फिर भी नहीं होता तो सब में इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। आपको बैक चले जाना है, यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए ऊपर आना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा दोस्तों परमिशंस। सिंपली यहाँ पे आप देख सकते हो नोटिफिकेशन के नीचे लिख के आ रहा है परमिशंस। सिंपली हमें परमिशंस में एंटर होना है। जैसे हम परमिशंस में एंटर होते हैं ना दोस्तों, तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा हुआ है अलाउ, उसके नीचे लिखा हुआ है not allow. दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मेरा कैमरा अलाउ है। बहुत बार क्या होता है आपका जो है इस तरह से not allow होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो not allow होता है, don't allow, यहाँ पे लिखा हुआ है ना not allowed, यहाँ पे आपका कैमरा होता है। इसकी वजह से जो है आपका कैमरा ऑन नहीं होता। तो अगर आपका इस तरह से not allowed है तो सिंपली कैमरे पे क्लिक करना है, अलाउ कर देना है, बैक चले जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा कैमरा अभी अलाउ हो चुका है, यानी मेरा कैमरा अभी चालू हो जाएगा। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको जो कुछ सेटिंग बताई ना, उसी के अंदर जो है आपका काम हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो आपको ये सभी सेटिंग कर लेनी है, आपका जो है कैमरा 101% वर्क करने लगेगा। तो दोस्तों अभी चले जाता हूँ, मैं चेक कर लेता हूँ कि अपना कैमरा चालू हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो सिंपली मैं यहाँ पे बैक चले जाता हूँ, यहाँ पे मैं कैमरे में चले जाऊँगा। दोस्तों कैमरे में चले जाने के बाद देखते हैं हमारा कैमरा जो है अभी चल रहा है या नहीं चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा कैमरा जो है अभी वर्क करने लगा है। इसी तरह अगर आपके साथ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो आप जो है इसी तरह कर सकते हो और आपका कैमरा जो है हंड्रेड परसेंट वर्क करने लगेगा। तो होप दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब करना।
Audio Jungle.